बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैं हूँ अरमान अलीम। ये देखें आज हमने बनाई है जनाब कढ़ाई karahi gosht बनाया है जनाब, बिल्कुल बीफ के अंदर बनाया है मैंने ये। और आज आप लोग चिकन मटन की कढ़ाई भूल जाओगे जब ये आप लोग ट्राई करोगे, ठीक है। बीफ के अंदर बनाएंगे। एक के जी मैंने बीफ ले लिया है और फटाफट अपनी रेसिपी को स्टार्ट कर देते हैं जनाब। एक के जी मैंने बीफ लिया है और इसको अच्छे से धो लिया है। और जो मैंने गोश्त लिया है ना वो जनाब हड्डी वाला है। और इसमें मैं सबसे पहले डाल लूँगा जनाब ऑयल। और हड्डी वाला गोश्त है, आपको बता रहा था क्योंकि ये चाप का मैंने गोश्त लिया है, इसकी बोटियाँ बहुत ही टेस्टफुल होती हैं। और ऑयल मैंने हाफ कप इसमें ऐड कर लिया है। इसमें मैं ऐड करने लगा हूँ जनाब तेज़पात, बड़ी इलायची के दो दाने, चार से पाँच काली लौंग, ठीक है, और लौंग तो काली ही होती है जनाब। और मैंने डाल दिया इसमें वन टीस्पून ज़ीरा और दो टीस्पून मैं डाल दूँगा लहसुन अदरक का पेस्ट। थोड़ा सा ये भुन जाएगा तो मैं इसमें इंशाल्लाह जनाब अपना क्या नाम है, अपना गोश्त हड्डी वाला जो मैंने लिया है चाप का, एक के जी बीफ का गोश्त इसके अंदर ऐड कर दूंगा इंशाल्लाह बिस्मिल्लाह करके। तो जनाब अपना गोश्त ऐड कर देते हैं। तो आप लोगों ने ज़रूर हमारे चैनल के बारे में बताया करें कमेंट्स करके कि जनाब रेसिपी कैसे लगी और हमारा बनाने का तरीका और स्टाइल आपको कैसा लगा। कमेंट्स करते रहा करें जनाब, अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ के। तो अच्छे से इसको भून लेंगे, जितना इसमें बिसांदा पानी है उसको हम बिल्कुल ड्राई कर लेंगे। I think इसको हम बिल्कुल खुशक कर लेंगे अपने बिसांदे पानी को। इसमें थोड़ी सी हीक वगैरह होती है, अच्छे से फ्लेम को हाई करके इसको हम भून लेंगे। तो जनाब ये देखिए गोश्त का रंग चेंज हो गया है और बिसांदा पानी भून गया। अब मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ जनाब पानी। इतना पानी ऐड करना है इसके अंदर कि हमारा गोश्त गल जाए, ठीक है। इसको हम ढक देंगे। अब इसके गलने की कोई टाइमिंग नहीं है, पंद्रह मिनट में भी हो सकता है और आधे घंटे में भी। इसको जब तक हम गला लेते हैं तो इससे इसमें हम लोग अपना तैयार कर लेते हैं जनाब, जब तक कढ़ाई का मसाला, जब तक हमारा गोश्त रेडी हो जाता है। टू टीस्पून मैं डाल रहा हूँ जनाब इसके अंदर पाउडर, धनिया का पाउडर मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। और जनाब ये है जनाब ब्लैक पेपर कुटा हुआ दो टीस्पून, धनिया का पाउडर दो टीस्पून, और ये मेरे पास ज़ीरा है भुना हुआ है जनाब, कूटा हुआ ज़ीरा ये, ठीक है, वन टीस्पून मैं इसके अंदर ऐड कर रहा हूँ। और ये अब मैं ऐड कर रहा हूँ साबुत धनिया, ये भी देख लें वन टीस्पून, ये भी कूटा हुआ है, ठीक है। साबुत धनिया इसको थोड़ा सा कूटा है, बहुत मज़ेदार इसका फ्लेवर आएगा। गरम मसाला पाउडर है ये, ठीक है, पाउडर शेप में गरम मसाला है और टू टीस्पून। आज थोड़ा सा नज़ला हो रहा है, सर्दी का मौसम है, आवाज़ ऐसी हो रही है, इसके लिए माजरत चाहता हूँ क्योंकि सर्दियाँ चल रही हैं जनाब। वो हाफ़ टी स्पून मैं इसमें डाल रहा हूँ हल्दी। तो ये हमारा जनाब पूरा तैयार हो जाएगा एक के जी की रेसिपी। इसमें मैं नमक भी ऐड कर दूंगा और ये पिसी हुई मिर्च है, ठीक है, हाफ़ टी स्पून डाल रहा हूँ, ये ऑप्शन है आपके पास। मैं बना रहा हूँ जनाब बीफ के गोश्त के अंदर, इसलिए मैंने पिसी हुई मिर्च भी ऐड कर दी है और ये नमक मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ, ठीक है, टू टीस्पून। ये अपने टेस्ट रिकॉर्ड आप बिल्कुल ऐड कर सकते हो। ये सारा का सारा एक के जी का मसाला मैंने तैयार कर लिया है, ये आप बना के भी रख सकते हो। बहुत ही ज़बरदस्त इसकी खुशबू आएगी इंशाल्लाह। जब भी आप कढ़ाई में डालोगे तो मज़ा ही आ जाएगा इंशाल्लाह। आज आप चिकन मटन की कढ़ाई भूल जाओगे जब बीफ की जनाब कढ़ाई खाओगे ये वाली। तो रेसिपी लाजमी आप लोगों ने ट्राई करनी होती है। जब तक हमारा गोश्त कर रहा है हमने ये बना लिया और साथ साथ आपको इंग्रेडिएंट्स बताता रहूँगा, दही, लेमन का जूस और टमाटर वगैरह अभी हम जब ऐड करेंगे इंशाल्लाह साथ साथ आपको बताते रहते हैं।
तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें बिल्कुल जनाब मेरा गोश्त गल चुका है और इसको तकरीबन 35 मिनट्स लगे हैं गोश्त को गलने में। मैं टमाटर इसके अंदर ऐड कर दूंगा, चार अदद टमाटर मैंने लिए क्योंकि प्याज इसमें नहीं डलेगी तो मैंने टमाटर इसके बारीक कटिंग कर ली है। दस मिनट इसको अच्छे से भूनेंगे फ्लेम को हाई करके, इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि ज़बरदस्त आपके टमाटर जनाब मैश हो चुके हैं, मज़ेदार हो चुके हैं। अब हमने इसमें मसाला ऐड करना है जो हमने बनाया है। तो जनाब घबराना नहीं है, बिल्कुल मसाला अपना ऐड कर देना है सारा का सारा। बहुत ही आउट क्लास आज हमारी जनाब कढ़ाई बनेगी इंशाअल्लाह। डालते ही जनाब क्या खुशबू आ रही है माशाअल्लाह। आप लोगों को तो नहीं आ रही है कि जनाब आली, बट यकीन माने जब आप बनाएंगे तो आप लोगों को भी इसी तरह की मज़ेदार खुशबू आएगी। सारा मसाला मैंने ऐड करके इसको अच्छे से भून लेना है दस मिनट, क्योंकि गोश्त मेरा गला हुआ है, अब इसको बिल्कुल टाइम ही लगेगा। दही इसके अंदर हम अपनी ऐड करेंगे इंशाअल्लाह। भूनने के बाद ये देखें सुबहान अल्लाह जनाब, ये मेरे अल्लाह की शान। गाइस दही डाल के हम इसको भून लेंगे। और जनाब चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मज़े मज़ेदार की आपको इस तरह की रेसिपी मिलती रहेंगी। और कमेंट्स करके प्लीज़ बताया करें आप लोगों को हमारी Recipes कैसी लगी, हमारा काम जो हम कर रहे हैं आपको कैसा लगा। और बताया करें जनाब आप लोग कौन से शहर से हमें वॉच कर रहे हैं, हमारी वीडियो देखते हैं। तो आप लोगों का शुक्रिया बहुत बहुत जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। बारीक कटी हुई मैंने हरी मिर्ची डाल दी हैं और बारीक कटा हुआ हरा धनिया थोड़ा सा इसको भून लेंगे। और गार्निश के लिए इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं डलेगा इंशाअल्लाह। और लेमन जूस मैंने इसके अंदर डाल दिया, वन लेमन का जूस डाला है। ये भी अगर आप ज़्यादा खट्टा नहीं खाना चाहते तो इसको भी आप स्किप कर सकते हो। बारीक कटी हुई मैंने अदरक डाल दी है। बेहतरीन मेरी कढ़ाई बिल्कुल जनाब रेडी है। थोड़ी देर में ही मैं इसका फ्लेम अभी बस बंद कर देता हूँ और मज़ेदार सी कढ़ाई रेडी है। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी किया करें। आज इंशाअल्लाह कोई मेहमान वगैरह आ रहा हो तो जनाब आज तो आपकी वाह वाह हो जाएगी इंशाअल्लाह। आप लोगों ने ट्राई करनी है और बीफ के ऊपर ट्राई करेंगे इंशाअल्लाह। देखिए मैं डिश आउट करने लगा हूँ। तो गाइस अल्लाह पाक आपके खानों में बरकत दे। डिश आउट मैंने कर दी है, मज़ेदार सा मेरा karahi gosht जनाब रेडी है। और भर भर के हमारी टीम के जनाब मुंह में पानी आ रहा है, रुको ज़रा सब्र करो। तो जनाब अब बर्दाश्त नहीं हो रहा, मुझे इजाज़त दीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट रेसिपी में मिलते हैं, फ़ी अमानुल्लाह। चलो भाई चलो शुरू हो।